आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Facebook group पर link kaise share कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो उसके लिए आप ओपन कर लीजिए अपने फ़ोन में फेसबुक को, और फेसबुक को ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ग्रुप्स के नाम से। आप ग्रुप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको ऊपर मिलेगा एक ऑप्शन योर ग्रुप्स के नाम से। आप यहाँ पर योर ग्रुप्स पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपके ग्रुप के नाम आ जाएंगे जो आपने ज्वाइन करे हैं या फिर जो आपने क्रिएट करे हैं। यहाँ पर आपको जिस ग्रुप में लिंक को शेयर करना है उस ग्रुप को आप ओपन कर लीजिए, यानी कि ग्रुप की प्रोफाइल को ओपन कर लीजिए। तो जैसे कि रोहित नाम का हमारा एक ग्रुप है, तो हम इस पर क्लिक करते हैं और ग्रुप की प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। तो अब यहाँ पर आप सबसे पहले जो link share करेंगे वो आप कॉपी कर लीजिए। तो एग्ज़ाम्पल के लिए हम यहाँ पर अपनी एक फ़ोटो का लिंक कॉपी कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम अपनी इस पोस्ट का लिंक कॉपी कर लेते हैं। कॉपी लिंक पर क्लिक कर दिया है हमने। उसके बाद हम जाते हैं ग्रुप्स वाले ऑप्शन पर, फिर योर ग्रुप्स पर। उसके बाद अपना ग्रुप ओपन करिए और उसके बाद आपको मिलेगा क्रिएट आ पब्लिक पोस्ट। यहाँ पर आप क्रिएट आ पब्लिक पोस्ट पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको क्रिएट आ पब्लिक पोस्ट पर फिर से क्लिक करिए। यहाँ पर आपको दबा के रखना है, यानी कि लॉन्ग प्रेस करके रखिए। यहाँ पर आप इस पर दबा के रखेंगे तो एक ऑप्शन आएगा पेस्ट के नाम से। पेस्ट पर आप क्लिक करिए। उसके बाद आपको ऊपर राइट साइड में मिलेगा कॉर्नर में पोस्ट का ऑप्शन। यहाँ से आप टैग कर सकते हैं किसी को। पोस्ट पर आप क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर आप अगर शेड्यूल करेंगे इसे तो शेड्यूल कर दीजिए, नहीं तो आप राइट साइड में पोस्ट पर क्लिक कर दीजिए। और क्लिक करते ही आपका जो लिंक है वो यहाँ पर शेयर हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं लिंक यहाँ पर हमारा शेयर हो चुका है। इसी तरह से आप Facebook group me link share कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।